पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बठिंडा लोकसभा से कांग्रेस के उम्मीदवार अमरिंदर राजा वेडिंग का चुनाव प्रचार किया है। इस दौरान कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि पंजाब को पिछले 10 सालों में अकाली दल ने दोनों हाथों से लूट कर कर्जदार किया है। पंजाब में एक लाख पैंतालीस हजार से ज्यादा सरकारी नौकरियां खाली पड़ी हैं। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि उनकी सरकार ने जहां पंजाब के किसानों का कर्ज माफ किया है, वहीं उन्होंने 10 लाख से ऊपर नौजवानों को घर घर रोजगार मुहैया कराया है। आने वाले समय में पंजाब सरकार घर घर रोजगार देने वाले वादे को पूरा करेगी। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने हर रोज टीवी पर नए वादे किए, मगर देश को कुछ नहीं दिया।